So hi friends, आज इस वीडियो में हम आपके लिए बहुती अच्छी और इंट्रेस्टिंग इंफोर्मेशन लेकिया हैं जिस इंफोर्मेशन के जरी आप घर बैठे अच्छा खासा पैसा अर्न कर सकते हैं इसके लिए दोस्तों आपको किसी भी तरह की कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है कहीं कोई पैसा खर्च नहीं करना है किसी तरह का आपको ओफिस नहीं चाहिए ना ही कोई स्टाफ चाहिए और आप घर बैठे अपना पार्ट टाइम बिजने शुरू कर सकते हैं तो दोस्तों यह है चोला की तरफ से चोला की तरफ से आपको यहाँ पे रैफर कोड मिल जाता है अगर आप इसे रैफर करते हैं और आपके जिरिये कोई लोन लेता है तो उसके ओपर आपको अच्छा खासा कमीशन मिल जाएगा तो जैसा कि आप सब जानते हैं लोगडाउन के टाइम में आजकल सब को पैसों की नीड है और सब को लोन चाहिए तो आप इस एप को रैफर करके आप इस एप से घर बैठे पार टाइम जोग कर सकते हैं और आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं इसके लिए आपको एक रुपिया भी खर्च नहीं करना है सिरफ आपको अपने मॉबाइल का ही यूज करना है तो चलिए देखते हैं कैसे आप इसके लिए लोगिन कर सकते हैं तो इसके लिए आपको सबसे पहले जो करना होगा, आपको सबसे पहले आपको mobile के play store में जाना है और वहाँ पे आपको टाइप करना है चोला connector चॉला कॉनेक्टर टाइप करेंगी यह आप आपके सामने आजेगी आप देख रहें चॉला कॉनेक्टर रैफर एंड अर ना मन्नम इन्वेस्टमेंट फाइनेंस कमपनी की एप है और आप इसके रिवीव देखेंगे दोस्तों यहां पर आपको इसके अच्छे खाष से तो उसके ऊपर ऐगा और टीपी डालते हैं तो चली मैं फटाफट से मोबाइल नंबर यहां पर डाल देता हूं कि तो दोस्तों देखा हम ने इसके अंदर लोलोगिं हो चुके हैं अब दोस्तों आपके अपनी परसनल डिटेल डालनी है आप देखे रहे हैं यह पर रिजिस्टर न्यू अकाउंट आपको परसनल डिटेल प्रोफेशनल डिटेल के वाई सी अपलोड बैंक अकाउंट डिटेल तो यह सब आपकी परसनल डिटेल है यह आपके यहां पर स्टैप बाई स्टैप करके डाल दे पर आपको पर अपना नेम डाल दें अपना मोबाइल नमबर आपका यहां पर आजाएगा उसके बाद आपके अपना पैन नमबर डाल देना है जो आप यह स्टार के साइन देख रहे हैं यह सब आपको डालने है और नीचे आप देख रहे हैं employee reference name और employee reference code यह optional है इसकी जुरूरत नहीं है यह बस आप यह डाल के से next कर दें उसके बाद अपनी professional detail डाल दें जो भी आप करते हैं आप अगर अपना को बिजनेस है या फिर आ self employment award डाल दें उसके बाद आपको अपनी ID डालनी होगी और आपकी bank detail डाल के आपको next कर दिना है उसके बाद आपके आपके ID create हो जाएगी और उसके बाद दोस्तों सिर्फ जिसकिसी को भी loan चाहिए आपको उसे refer करना है और इसके जिरी अगर उसे loan मिलता है तो आपको उसके इसके बाद आप यहां पर रेजिस्टर हो जाएंगे तो दोस्तों privacy के चलते हैं यह सब process मापके सामने नहीं कर सकता है लेकिन आप यह खुद process अपने से कर सकते हैं इसके अंदर आपको कुछ नहीं करना है सिरफ आपको अपनी basic सी detail डालनी है और आप इसके अंदर login हो आप घसके बाltने आपको नहीं करम कर सकते हैं मैं कर सकते हैं